पिणिया बड़ोदा यूपी बैंग से चार करोण की ठगी के आरोपी के घर कोट के आदेश पर पुलिस ने कुरुकी की नोटिस की चस्पा आपको बता दे जनपसंत कभी नगर के महुली थाना यंतर गद बड़ोदा यूपी बैंग की पिणिया साखा से बिते बर्स हुए चार करोण रूपए की ठगी के मामले में नामजद होने के बाद पुलिस पकड से लगातार फरार चल रहे एक नामजद अरूपी के घर गुरुवार को पहुँची पुलिस ने नियाले के निदेशा अंसार कुरुकी की नोटिक चस्पा कर दी है बिदितों की बैंक और बढ़ोदा प्डिया साखा के ततकालिन साखा प्रबंधक द्वारा महुली थाने में बिते वर्स अपराज संख्या 204 बटे कईस धाराज 429, 420, 466, 478, 471, 409 के तहत मुकदमा दर्ज कराया गया था दर्ज कराय गये मुकदमे में साखा प्रबंधक ने अपने तहरीर में बताया था कि साखा द्वारा संचालित दो, CSP संचाल को गुद्वारा कूट रचित तस्ताबेज की सहरे, सरकारी योजनाओं का लाव तिलाने के नाम पर 2700 फरजी खाते कोले गए थे इन खातों के माध्यम से चार करोण रुपे की सरकारी धन का मंदरवाट CSP संचाल को इंदल कुमारवे रादेश्याम दवारा कर लिया गया तहरीर में साखा प्रबंदक ने बताया कि खुक्त दोनों चालसाच CSP संचाल को ने फरजी खाता खोनने के लिए उनकी आईडी का दुर्पियों किया गया साथ ही खोले गए खातों में धन्रास जमा करा कर बाद में फरजी तरीके से उसका भुक्तान करा लिया गया इस संबन्द में CSP संचालक इंदर कुमार वे राधे स्याम की गुरूद पुलिस द्वारा दर्च किये गए मुकदमे में नामजद इंदर कुमार तो जेल में निरुद है लेकिन नामजद होने के बाद राधे स्यामकुतर रामकरन निवासी ग्राम गाई बसंद पुर्थ थाना दंगटा लगातार फरार चल रहा है जिसके संबन्द में नियाले द्वारा धारा 82 के तहत नोटिस जारी की गई थी जिसके अनुपालन में गुरू वार को मोहली थाने के बरिष्ट उपनिर्यच्यक त्यार नाथ राम ने औरुपी राधे स्याम के घर गाई बसंद थाना दंगटा पहुँच कर नियाले द्वारा जारी कुरूकी की नोटिस को चस्पा कर दिया है आपको बताएं दंगटा से मित प्रताप में इसकी रिपोर्ट